गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं रेनू अग्रवाल, सहायक अध्यापक संवीलित विद्यालय अमीरपुर बल्देव मथुरा से mission Shikshan Samvad की ओर से आज फिर लेकर आई हूँ कक्षा तीन, हमारा परिवेश का पाठ तीन, परिवेशीय पेड़ पौधे। इससे बच्चे सीखेंगे कि पेड़ पौधों से क्या लाभ होते हैं। पेड़ पौधे हमें कई प्रकार से लाभ पहुंचाते हैं। इनसे हमें छाया मिलती है। इनकी लकड़ियाँ हमारे दैनिक जीवन के बहुत सारे कामों में प्रयोग होती हैं। पेड़ों के बिना हम अपने जीवन के बारे में सोच भी नहीं सकते, इसलिए हमें अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाते रहना चाहिए। साथ ही इनकी उचित देखभाल भी करते रहना चाहिए। समय समय पर पत्तियों का उपयोग भी विविध कार्यों के लिए किया जाता है। तुम भी ऐसा करते होगे, बताओ कब कब और कैसे। बच्चों, आप खुद देखिएगा कि आप पेड़ों से क्या क्या काम करते हैं या पेड़ आपके सारे दिन किस किस काम आते हैं, वो सब आप अपनी कॉपी में लिखिएगा। पेड़ पौधे हमारे वातावरण को स्वच्छ बनाते हैं, साफ बनाते हैं। ये वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर हमें ऑक्सीजन देते हैं, जो सभी जीव जंतुओं के लिए आवश्यक है। पेड़ पौधों की देखभाल, चित्र देखो और लिखो कि पेड़ पौधों की देखभाल कैसे करते हैं। देखिए, एक चित्र में टीचर जी के साथ बच्चे पौधे लगा रहे हैं, दूसरे में उन्हें सूरज की रोशनी मिल रही है, तीसरे में उसमें पानी डाला जा रहा है और चौथे में उसमें खाद लगाई जा रही है। तो आप इसी तरह के चित्र अपनी कॉपी में बनाएँगे और उसमें क्या हो रहा है ये लिखेंगे। क्या तुम अपने घर या विद्यालय में पेड़ पौधे की देखभाल करते हो? अगर करते हो तो कैसे करते हो, ये आप अपनी कॉपी में लिखिएगा। हमें जीवित रहने के लिए भोजन और पानी की आवश्यकता होती है। पेड़ पौधों को भी जीवित रहने के लिए पानी, धूप, खाद की आवश्यकता होती है। इसलिए पौधों को समय समय पर पानी देना चाहिए। इससे निश्चित समय पर खाद भी डालनी चाहिए। गमले में लगे पौधों को समय समय पर धूप में रखना चाहिए। पेड़ पौधों के अलावा उगी घास फूस को हटाते रहना चाहिए। पेड़ पौधों की देखभाल ना की जाए तो वे सूख जाते हैं। इनका हमारे पर्यावरण पर बुरा असर पड़ता है। पर्यावरण के लिए पेड़ पौधों को सुरक्षित रखना चाहिए, इसलिए हम सभी इनकी नियमित देखभाल करेंगे। अब कुछ प्रश्न उत्तर देखेंगे हम। अलग अलग पेड़ पौधों को कैसे पहचान सकते हैं? मैंने आपको बताया था ना, हम आकार से, पौधों की बनावट से, उनकी पत्तियों से, फलों से और फूलों से पहचान सकते हैं कि वो किस तरह के हैं। पेड़ पौधों की देखभाल क्यों करनी चाहिए? पेड़ पौधे हमारे बहुत काम आते हैं और हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी हैं। उनसे हमें ऑक्सीजन मिलती है, इसलिए हमें पेड़ पौधों की देखभाल करनी चाहिए। आपको एक पौधा लगाना है, कैसे लगाओगे, क्रम से लिखो। देखिए, आप एक पौधा, आप सब जानते हैं कि पौधे किस तरह लगाए जाते हैं, आप लोग इसे एक क्रम में लिखिएगा।
या अगर आपको नहीं पता हो तो अपने माँ बाप से पूछ के लिखिएगा। पौधों को जीवित रहने के लिए क्या क्या आवश्यक है? पौधों को जीवित रहने के लिए पानी, धूप, कार्बन डाइऑक्साइड और खाद ज़रूरी है। बेल किसे कहते हैं? किन्हीं तीन बेलों के नाम बताओ। वह पौधे जो किसी दूसरे पौधे की सहायता से या बाँस की सहायता से ऊपर बढ़ते हैं, उन्हें बेल कहते हैं। जैसे तोरई की बेल, खीरे की बेल और खत्ता वो कद्दू की बेल, इस तरह की बेल। ठीक है? इसी के साथ बच्चों ये अंक समाप्त होता है। कल अगले अंक में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।